कि आज हम लोग क्लासिक्स के पार्ट फूर वीडियो की बात करते हैं तो पार्ट फूर्ट में हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन आफ एनिमाल्स ऑन दा बेसिस आफ देयर फूड हैविट्स मतलब भोजन के अधार पर एनिमल्स को कितने भागों में बाटा गया है क्लासिफिकेशन किया गया है वर्गी क्रिप्त किया गया है इसके बारे में हम लोग आज इस पीडियो में जानेंगे तो हम जानते हैं कि फूर्ट हैविट्स के अधार पर चिवो को तीन भागों में बाटा गया है सबसे पहले हर्वी वोरस सकाहारी कार्णी वोरस मंसाहारी थर्ड में हुआ ओम्नी भोरस सर्वाहारी यह फर्स्ट हुआ सिकेंड हुआ और यह थर्ड हुआ मतलब कि अब इतना हम जाने कि भोजन के अधार पे जीवों को तीन भागों में बाटा गया है फर्स्ट हर्भी भोरस हर्भी भोरस के बारे हम जानेंगे तो दोज एनिमल्स वीच इट वनली प्लांट्स और प्लांट प्रोड़क्ट आरकर अलंड हर्भी भोरस वैसा एनिमल्स जो ऑनली प्लांट्स को खाटा या प्लांट्स प्रोड़क्ट्स को भोजन के रूप मिलता है उस छीवोको को हम लोग हर्भी भोरस कहते- मतलब शकाहरी कहते एक्जाम्पल, काउ, गौट, वफैलो, हॉर्स, सीप, डियर, कैमल, इटीसी करनीबोरस का मतलब होता है मनसाहारी दोज एनिमल्स वीच इट वनली अधर एनिमल्स आइज फूड आर काल्ड करनीबोरस वैसा जीव जो सिर्फ दूसरे एनिमल्स को अपने भोजन के रूप में लेता है उसे कारनीबोरस करते हैं मनसाहारी करते हैं फॉर एक्जाम्पल लैन, टाइगर, फ्रॉग, वल्चर, किंग फिसर, स्नैक, एटीसी थर्ड में पढ़ते हैं थर्ड ओमनीबोरस ओमनीबोरस का मतलब होता है सर्वाहारी सर्वाहारी दोज एनिमल्स वीच इट बॉथ प्लांट्स एनिमल्स आर कॉल्ड ओमनीबोरस फॉर इक्जाम्पल्स मैन, डॉग, कैट, क्रू, हेन, पीग, बीर, इटीसी हम लोग जानते हैं कि ओमनीबोरस में सबसे पहले हम लोग human beings को लेते हैं क्योंकि human beings जो होते हैं वो दोनों खाते हैं plants को भी भोजन के रूप में लेते हैं और animals को भी भोजन के रूप में लेते हैं मतलब कि यह सरवाहार होते हैं जो दोनों को plants products भी खाते हैं और animals products भी खाते हैं मांस भी खाते हैं सभी चीज खाते हैं या इसलिए इसको omnivores कहा जता है जैसे for example में देखें हम लोग मैं मैं या human beings भी करते हैं इसको human beings dog cat cow hen pig भी और एटी सी